हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे Maths Olympiad की ये worksheet question number 16 onwards. Let's get started. So question number 16 में हमें दिया है what is the next number in the series. यहाँ देखो हमें नंबर दिया है 1, 3, 6, 10 और ये क्वेश्चन मार्क वाला नंबर हमें बताना है। तो 1 से 3 पे जाने के लिए हमने क्या किया, 1 में 2 प्लस कर दिया। 3 से 6 पे जाने के लिए हमने क्या किया, 3 में 3 प्लस कर दिया। 6 से 10 पे जाने के लिए हमने 4 प्लस कर दिया। पैटर्न बन रहा है ना यहाँ पे, प्लस टू प्लस थ्री प्लस फोर और अब हम करेंगे प्लस फाइव। तो 10 में हम प्लस फाइव करेंगे, क्वेश्चन मार्क वाला नंबर होगा 15। Question number 17, find the sum of common prime factors of 154 and 224। Prime number वो होता है जो अपने अलावा किसी और टेबल में नहीं जाता, तो हम यहाँ पे कॉमन प्राइम नंबर निकालने हैं। सबसे पहले 154 और 224 के फैक्टर्स निकालो। ये देखो दोनों 2 के टेबल में जा रहे हैं, ये गया 77 टाइम्स और ये गया 112 टाइम्स। अब दोनों 7 के टेबल में जाएंगे, 11 टाइम्स एंड 16 टाइम्स। अब 11 और 16 दोनों किसी भी कॉमन नंबर में नहीं आता ना, ठीक है, इसको यहीं छोड़ दिया। अब देखो हमें निकालना है प्राइम कॉमन नंबर्स। तो प्राइम नंबर हमारे पास कॉमन फैक्टर्स आए 2 एंड 7 और ये दोनों ही प्राइम नंबर है। 2 और 7 किसी और के टेबल में नहीं आते। और क्वेश्चन में हमसे पूछा था इनका सम, तो 2 plus 7 answer would be 9। Question number 18, Sneha had two two thousand rupees notes. She spent three by eight of it on a dress and bought a pair of heels for rupees 945. How much money did she have left? Sneha के पास दो टू थाउजेंड रुपीज़ के नोट थे, तो टोटल उसके पास हुए 2 मल्टीप्लाई 2000, 4000 रुपीज़। सबसे पहले उसने एक ड्रेस खरीदी थ्री बाई एट ऑफ 4000 की, तो थ्री बाई एट ऑफ 4000 करो, एट फाइव ज़ा फोर्टी एंड फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो यहाँ पे 1500 की उसने ड्रेस खरीदी और हमको यहाँ पे उसने एक पेयर ऑफ हील्स जो शूज़ लिए हैं उसका प्राइस दिया 945। दोनों को ऐड करो, ये आया 2445। तो इतने का उसने खर्चा किया, उसके पास टोटल 4000 थे। अब 4000 में से 2445 को सब्ट्रैक्ट करो, हमारा आंसर आ गया 1555। Question number 19, Sunil travel 12 kilometre 450 metre by train. Sunil train से गया 12 किलोमीटर 450 मीटर, फिर वो कार से गया 8 किलोमीटर 225 मीटर और स्कूटर से गया 3 kilometre 450 metres. Total distance travelled by Sunil, easy है ना, तीनों को ऐड कर दो और ये आया 23 किलोमीटर 1125 मीटर। जब 1000 से ऊपर हो जाता है तो वो किलोमीटर हो जाता है, तो यहाँ से 1000 हट जाएगा और 23 में ऐड हो जाएगा, तो ये तो हो गया 24 किलोमीटर 125 मीटर। अब आंसर देखो, यहाँ पे तो कोई भी आंसर ये नहीं है, मिक्स फ्रैक्शन में दिया हुआ है। तो जो 24 जो हमारे पास पूरा नंबर है ये तो हो गया किलोमीटर।
अब ये 125 मीटर है, इसको हमको कन्वर्ट करना होगा किलोमीटर में, तो 125 को हम 1000 से डिवाइड करेंगे और इसको सिंप्लीफाई करो, देखो काट के ये आ गया वन बाई एट, तो 24 one by eight is the answer. Question number 20 में हमें कॉस्ट ऑफ पीनट्स दी हुई है तीन अलग अलग स्टॉल्स पे, और हमसे पूछा है कौन सी दो स्टॉल्स हैं जिनका प्राइस सेम है। ठीक है, तीनों का प्राइस देखते हैं। स्टॉल पी जो है 150 रुपीज़ के जी में बेच रही है मूंगफली। स्टॉल क्यू जो है 100 रुपीज़ में 600 ग्राम दे रही है, 600 ग्राम 100 रुपीज़ में दे रही है। हमको ऊपर वाले में 1 केजी की कॉस्ट दी थी, यहाँ पे भी 1 केजी की कॉस्ट निकालते हैं। तो 600 ग्राम 100 रुपीज़ में, 1 केजी में 1000 ग्राम होते हैं, तो यहाँ पे हम कर देंगे 100 डिवाइड बाय 600 मल्टीप्लाई 1000, तो इसको सिंप्लीफाई करके आया 166.67 रुपीज़। तो यहाँ पे 166.67 रुपीज़ के जी में मिल रही है पीनट्स। अब स्टॉल आर पे आ जाओ, यहाँ पे 105 रुपीज़ में 700 ग्राम, 700 ग्राम 105 रुपीज़ में, तो 1000 ग्राम कितने में हो जाएगी, 105 डिवाइड बाई 700 मल्टीप्लाई 1000, और इसको सिंप्लीफाई करके आया 150 रुपीज़। तो स्टॉल पी और आर दोनों 150 रुपीज़ के जी में बेच रहे हैं। और अब क्वेश्चन नंबर 21 ऑनवर्ड्स हम करेंगे अपने अगले वीडियो में। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो Subscribe. Bye bye.